हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? दिल्ली यूनिवर्सिटी की तरफ से नई वैकेंसी रिलीज कर दी गई है। ऑनलाइन फॉर्म फिलअप किए जा रहे हैं। 2021 में वेरियस पोस्ट की वैकेंसी आ चुकी है। मैं आपके सामने PREVIOUS YEAR PAPER कंटिन्यूसली लेकर आ रहा हूं और आगे भी लेकर आते रहेंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर बात की जा रही है पेपर के बारे में, तो यहाँ पर हम लेकर आ चुके हैं लेबोरेटरी ASSISTANT का PREVIOUS YEAR PAPER प्रैक्टिस करने के लिए। पेपर आप देखिए कितने आपसे बन रहे हैं, कितने आपसे छूट रहे हैं। अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी की वैकेंसी का फॉर्म फिलअप करने जा रहे हैं, फॉर्म फिलअप कर चुके हैं, तैयारी करने के लिए बहुत अच्छा मौका है। चलिए बढ़ते हैं आगे और देखिए कैसे क्वेश्चन आए हुए हैं। सारे क्वेश्चन करने हैं और देखने हैं कितने आपसे बन रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि हर एक क्वेश्चन को खुद से पढ़कर सॉल्व करने का कोशिश करेंगे। पेपर का लेवल क्या है अपने आप को टेस्ट करके देखेंगे कि आपकी पढ़ाई का लेवल कहाँ पर है और पेपर में कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में। पेपर ले आने का मेन पर्पस यही है कि प्रैक्टिस करें। एक अच्छा आपके सामने मॉक टेस्ट पेपर जैसा पेपर है, PREVIOUS YEAR PAPER है, आप इसको खुद से पढ़कर देखें और कहाँ गलती हो रही है अपने आप को एनालाइज करें। इसका आंसर की भी अपलोड कर दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पर, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram channel Exam Competition search करना है, वहाँ जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। पेपर लेकर आए हैं, आगे भी लेकर आते रहेंगे और उम्मीद करते हैं कि आप दोस्तों को शेयर करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि पेपर हमारे चैनल के माध्यम से अपलोड किए जाते हैं कंटिन्यूसली। पेपर जो होती है आंसर की भी आती है, उसे भी अपलोड करते हैं, प्रीवियस पेपर भी अपलोड करते हैं और कोशिश यही करते हैं कि आपको हमेशा अपडेट करते रहें। इसका आंसर की अपलोड कर दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पर, वहां पर जाकर आप ज्वाइन कर लीजिए। Exam Competition सर्च करना है, वहां जाकर ज्वाइन कर लेंगे। इसका आंसर की अभी अपलोड तो नहीं किया, लेकिन अपलोड कर दिया जाएगा और कोशिश यही करेंगे कि बहुत ही जल्दी अपलोड कर दें। आपने वहां जाकर ज्वाइन कर लीजिए। आपको सिर्फ सर्च करना है Exam Competition. सारे क्वेश्चन देखिए कैसे क्वेश्चन आए हुए हैं, कितने आपसे बन रहे हैं। नीचे कमेंट करके बताइएगा पेपर का लेवल कैसा लगा, पेपर कैसा लगा, कितने आपसे बने, कितने गलत हुए, सब कुछ आप चेक करके बताइएगा नीचे। और ओवरऑल पेपर का एक्सपीरियंस कैसा रहा आपको, और अगले वीडियो में कौन से टॉपिक या कौन से सब्जेक्ट या कौन से वैकेंसी का पेपर आप देखना चाहते हैं, इसके बारे में नीचे कमेंट करके बताइएगा। जैसा आपका रिस्पॉन्स आता है उस हिसाब से हम लोग वीडियो अपलोड करते हैं। अगर आप पेपर मांगेंगे इस तरह का तो कोशिश करेंगे अरेंज करके लेकर आएँ। अभी हाल फिलहाल में दिल्ली फॉरेस्ट गार्ड की वैकेंसी निकाली गई थी, 2019 में फॉर्म फिलअप कराए गए थे, उसके बाद लॉकडाउन लग गया, उसके बाद पेपर अभी 2021 में लिए गए हैं और उसका आंसर की आ चुका है। तो हमने सारे शिफ्ट के पेपर्स कलेक्ट कर लिए हैं, एक एक करके सभी अपलोड कर देंगे। दिल्ली फॉरेस्ट गार्ड का पेपर है तो आप प्रैक्टिस करने के लिए अगर आपकी रीजनिंग में प्रैक्टिस करना है, आपको कुछ और भी टॉपिक पे प्रैक्टिस करना है तो लेटेस्ट पेपर चाहिए आपको, तो हमारे चैनल के माध्यम से वो सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको अपलोड कर दी जाती है। पेपर अपलोड कर देते हैं, कोई वैकेंसी आती है, कोई रिजल्ट आती है, हर एक छोटी बड़ी अपडेट आपको मिलती रहती है और यही कोशिश करते हैं कि आपको अपडेट करते रहें। पेपर देखिए कैसे क्वेश्चन आए हुए हैं और पेपर कल भी अपलोड मैं कर दूंगा, कोशिश करूंगा कुछ लेटेस्ट पेपर जो अभी ऑनलाइन पेपर लिए गए हैं उसे अपलोड कर दें, जिससे आप प्रैक्टिस करके अपने आप को चेक कर सकें और कितने आपसे क्वेश्चन बन रहे हैं, कितने आपसे क्वेश्चन छूट रहे हैं, पेपर का लेवल, पैटर्न, सिलेबस और कितनी गलतियां हो रही हैं, सब कुछ आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। ओवरऑल कितने नंबर बन रहे हैं आपको सब कुछ चेक करने के बाद यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। पेपर में ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपसे कितना बनेगा आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। चलिए बढ़ रहे हैं आगे। दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा। इसके और पेपर अपलोड कर दिए जाएंगे जूनियर ASSISTANT के, ASSISTANT के, और जितनी वैकेंसियां निकाली गई हैं उसके पेपर कोशिश कर रहे हैं लेकर आने के लिए। जैसा कि आपको पता होगा PREVIOUS YEAR PAPER ढूंढना बहुत मुश्किल होता है और कोशिश हमारे चैनल के माध्यम से रहती है कि पेपर्स लेकर आएँ कैसे भी करके अरेंज करके। दिल्ली यूनिवर्सिटी में वैकेंसी जो निकाली गई है बहुत दिनों के बाद निकाली गई है। वैसे कॉलेज वैकेंसी लेते रहती है, आपको पता होगा अच्छी तरीके से दिल्ली में जितने कॉलेजेस हैं वहीं पर पोस्टिंग भी होने वाली है। स्पोर्ट्स कोड की जितनी वैकेंसियां निकाली गई हैं सभी के पोस्टिंग कॉलेज में ही होने वाली है। और पहले क्या होता था, पहले हर एक कॉलेज अपनी अपनी वैकेंसियां निकालती थी, कोई इंटरव्यू पे सिलेक्शन लेते थे, कोई पेपर लेते थे, कोई tier one, tier two, tier three करके लेते थे। तो अपने अपने कॉलेज की वैकेंसी सब निकालते थे और उस पर अपने हिसाब से सिलेक्शन प्रोसेस को डिसाइड करते थे। इस बार इन्होंने बड़े पैमाने में वैकेंसी खुद से ही निकाला है। दिल्ली यूनिवर्सिटी को वैकेंसी निकाला गया है, उनके द्वारा एनटीए को सौंपा गया है पेपर लेने के लिए। तो यहाँ पर जो पेपर बनेगा काफ़ी अच्छे लेवल का पेपर होगा, पेपर का पैटर्न, सिलेबस काफ़ी अच्छा होगा। और यहाँ पर आपको देखने को ये भी मिलेगा कि पेपर ऐसा नहीं होगा जो टीसीएस लेती है, किसी में इजी है किसी में टफ है, तो इस तरीके से आपको देखने को नहीं मिलेगा। एनटीए जो आईआईटी का पेपर लेती है आप जानते भी होंगे, एंड जितने भी दिल्ली यूनिवर्सिटी पेपर्स होते हैं मास्टर्स के लिए वो सब एनटीए ही लेते हैं। तो काफ़ी पेपर का लेवल स्टैंडर्ड रहता है और जो अच्छे स्कोर करते हैं उनका ही सिलेक्शन हो पाता है, क्योंकि पेपर का लेवल काफ़ी अच्छा लेवल रखते हैं। तो उस हिसाब से तैयारी कीजिए।
पेपर अच्छे तरीके से कोशिश कीजिए अटैम्प्ट करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट पेपर लगाइए। अगर इस वैकेंसी को लेकर आप सीरियस हैं, अगर आप इस वैकेंसी में सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो आपको करना कुछ नहीं है, आपको PREVIOUS YEAR PAPER ढूँढने से समय बर्बाद नहीं करना है। पेपर आपको मॉक टेस्ट पेपर लगाना है, टेस्ट सीरीज लगाना है और कोशिश करना है कि एनटीए का कुछ पेपर्स हुए हैं, आप सर्च करेंगे एनटीए के द्वारा जो पेपर लिए गए हैं उसको आप देखिए और उसके लैंग्वेज को पढ़कर देखिए। क्योंकि क्या होता है कि अगर आपने कभी भी उस एजेंसी का पेपर नहीं दिया है, ऐसा होता है बहुत बच्चों के साथ, अगर आपने कभी भी उस एजेंसी का पेपर नहीं दिया है, अगर आपने टीसीएस का बार बार दिया है तो एक लैंग्वेज उनकी होती है, आप समझ चुके होंगे और उसको एनालाइज कर लेते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि आप किसी दूसरी एजेंसी का पेपर देने चले जाते हैं, जो आपसे एनटीए है या ऐसे बहुत सारे हैं, उनका आपने पेपर कभी नहीं दिया है, तो उनका लैंग्वेज को पढ़ना समझने में टाइम लगता है पहले पेपर में, उसके बाद दूसरे तीसरे में आपको हैबिट हो जाती है, आप समझ जाते हैं क्या ऊपर कहा गया होगा, आप सीधे उसको क्वेश्चन को एनालाइज करने लगते हैं। तो आपको करना कुछ नहीं है। इस हिसाब से मैं कोशिश करूंगा कि जितने पेपर्स एनटीए के लिए गए हैं हाल फिलहाल में लॉकडाउन के बाद से, उसको अरेंज करके आपके सामने लेकर आएँ। लेकिन आपके तरफ से भी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि आप पेपर ढूंढें एनटीए के नाम से और उसके लैंग्वेज को पढ़ने के समझने की कोशिश करें, क्योंकि पेपर सॉल्व करना ही सिलेक्शन नहीं होने वाला। पेपर सिर्फ सॉल्व करके सिलेक्शन होने वाला होता है तो हर कोई आज पेपर सॉल्व कर रहा होता। लेकिन बात यहाँ पर यह है कि कुछ पैटर्न, कुछ तरीका, कुछ एक, अ, प्लानिंग तरीके से पढ़ाई करने से ही सिलेक्शन होता है और उसको हर चीज़ पे फॉलो करना होता है, चाहे वो सब्जेक्ट है कोई आपका या आपकी रूटीन है जो आप रू-, डेली रू-, रूटीन पे पढ़ाई करते हैं, तो सब चीज़ को उस पैटर्न के हिसाब से देखना होगा और मैनेज करना होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। पेपर सॉल्व कीजिएगा, एनटीए के नाम से पेपर सॉल्व, अ, सर्च कीजिए, बहुत सारे ऑनलाइन पेपर्स हैं, बहुत सारे आपको लगेंगे काम की वैकेंसी नहीं है, काम के पेपर्स नहीं है, तो उसमें से कुछ आपको लगे काम की है तो उसे पेपर देखिए एक बार, दो तीन चार क्वेश्चन दस क्वेश्चन देखिए, उसका लैंग्वेज समझने की कोशिश कीजिए। फिर कोई और पेपर उठाइए कोई सब्जेक्ट का, उसका लैंग्वेज समझने की कोशिश कीजिए, कैसे वो स्टार्ट कर रहे हैं, हेडिंग में क्या है, कैसा उनका कहने का मतलब है, उसको आप एक तरह से गो थ्रू हो जाइए, जिससे आपको लैंग्वेज में दिक्कत नहीं होगी। पेपर आप सॉल्व करने गए, आप इंस्ट्रक्शन पढ़ रहे हैं, पेपर में स्टार्ट किया, नेक्स्ट स्टार्ट किया और उसके बाद आपने पहला हेडिंग पढ़ना स्टार्ट कर दिया जो लंबा चौड़ा लिखा रहता है, क्योंकि इनका जो हेडिंग आती है काफ़ी लंबे चौड़े में होती है, उसे आप पढ़ने लगे, उसके बाद आप क्वेश्चन पढ़ेंगे तो बहुत टाइम लगती है। उसे आप टीसीएस का पेपर देते हैं, एसएससी का भी दिया होगा, C H S L, M T S, C P O, steno, ऐसे वैकेंसी निकलते रहती है और टीसीएस वेरियस पोस्ट के पेपर्स लेते हैं, तो उनके लैंग्वेज बहुत ही सिंपल होते हैं। और कंपेयर करें जो एनटीए का लैंग्वेज है, अगर आपने कभी आईआईटी का पेपर दिया होगा तो समझ में आ रहा होगा उनके इंस्ट्रक्शन कितने ज़्यादा ज़्यादा होते हैं। तो सब कुछ आपको समझ लेना होगा एक बार और उस हिसाब से तैयारी करनी होगी।
सारे क्वेश्चन कीजिएगा, नीचे कमेंट करके बताइएगा पेपर का लेवल क्या है, कैसा लगा आपको और ओवरऑल वीडियो कैसी लगी, नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। जूनियर ASSISTANT की वैकेंसी निकाली गई है, ASSISTANT की वैकेंसी निकाली गई है और वेरियस पोस्ट की वैकेंसी निकाली गई है। तो अगर आप, मैं बताना चाहता हूँ, अगर आप सर्च खुद से करना चाहते हैं तो आप सर्च कर सकते हैं। जेएनयू का पेपर भी पड़ा हुआ है, गूगल पे है, आप सर्च कर सकते हैं JNU junior assistant previous year question paper, तो आपको मिल जाएगा। ASSISTANT के नाम से वैकेंसी निकाली गई है इस बार, तो अगर आप सर्च करेंगे जेएनयू ASSISTANT question paper, अब अगर आप सर्च करेंगे दिल्ली यूनिवर्सिटी QUESTION PAPER तो आपको मिलना मुश्किल है। आप ढूंढ भी रहे होंगे, आप ढूंढा भी होगा गूगल पे तो आपको नहीं मिला होगा, क्योंकि काफ़ी साल हो गया है पेपर लिए हुए। जो NTA ने कभी जूनियर ASSISTANT का पेपर लिया हो चाहे ASSISTANT का पेपर लिया हो, ऐसा मिलना बहुत मुश्किल है। जो कंटिन्यूसली पेपर्स लेते हैं और डिपार्टमेंट एक सीक्वेंस के तरीके से अपने चैनल पे, अपने वेबसाइट पर पेपर्स अपलोड करती है, तभी आपको मिलेगा गूगल पर सर्च करेंगे तो। अगर वो नहीं अपलोड करेंगे अपने वेबसाइट पर तो आपको पेपर ढूँढने में बहुत मुश्किल होगी, ऑफिशियल साइट से पेपर नहीं मिल पाएगा आपको। अगर आपको पेपर चाहिए तो आप सर्च कर सकते हैं प्रैक्टिस करने के लिए। अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप सर्च कर सकते हैं। जेएनयू का पेपर बहुत सारा है, उन्होंने अरेंज करके अपने वेबसाइट पर डाला है, तो आप सर्च कर सकते हैं। जूनियर ASSISTANT पेपर जो है जेएनयू का भी है, ASSISTANT का भी है, पीए का भी है और लेबोरेटरी ASSISTANT का भी पेपर है, जो बहुत सारे पेपर्स पड़े हुए हैं, आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसे प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपने आप को चेक कर सकते हैं। हमारे चैनल के माध्यम से सभी पेपर्स अपलोड किए जा रहे हैं और आगे भी किए जाएँगे, तो कोशिश यही करना है कि हमेशा अपडेट लेते रहें। तो यहाँ पर वीडियो ख़त्म कर रहे हैं, उम्मीद करते हैं दोस्तों को शेयर करेंगे, वीडियो अच्छी लगी होगी, चैनल सब्सक्राइब कर लिए होंगे, नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि पेपर्स और भी अपलोड किए जाएँगे और आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि सारे क्वेश्चन करें और अपने आप को टेस्ट करके देखें आपकी पढ़ाई का लेवल क्या है, कितने आपसे बन रहे हैं, कितने आपसे छूट रहे हैं और कितनी गलतियाँ हो रही हैं। चलिए वीडियो ख़त्म कर रहे हैं, तब तक के लिए good bye and take care.